हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आसिफ़ा और Asifa Kouser's Kitchen में मैं आप सबका वेलकम करती हूं। आज हम बनाने वाले हैं प्याज और पालक के बहुत ही टेस्टी और कुरकुरे पकोड़े। ये इतने टेस्टी बने हैं कि आप इनको बार-बार खाने की डिमांड करेंगे। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो मेरा चैनल Asifa Kouser's Kitchen को सब्सक्राइब करिए, साथ में दी गई बेल को प्रेस करिए ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो फिर चलिए देखते हैं इनको बनाने के लिए हमने किन-किन चीज़ों का इस्तेमाल किया है। चार मैंने मीडियम साइज़ की प्याज ली है और उसे मैंने स्लाइस में थिनली काट लिया है और एक पालक का बंच लिया था मैंने छोटा सा, तो उसे भी मैंने मोटा-मोटा काट लिया था, तो उसको भी अब हम इसमें डालेंगे। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी धनिया पत्ती जिसे मैंने काट कर रख लिया था। तो धनिया पत्ती डालने के बाद इसमें हम शामिल करेंगे हाफ टी स्पून अजवाइन। अजवाइन से इसमें एक अच्छा सा टेस्ट आता है। अजवाइन डालने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ एक हरी मिर्च जिसे मैंने टुकड़ों में बारीक बारीक काट लिया था। उसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, नमक टेस्ट के हिसाब से इसमें डालूँगी। मैं यहाँ पर आधा टीस्पून नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ। उसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ आधा टीस्पून ज़ीरा। ज़ीरा डालने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ एक टीस्पून धनिया पाउडर। उसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ आधा टीस्पून काला नमक। नमक डालने के बाद इसमें मैं आधा चमचा यानी आधा टीस्पून मैंने चाट मसाला इसमें डाल दिया है। अब इन सब चीज़ों को डालने के बाद एक बार हम अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ दो टेबलस्पून चावल का आटा। चावल का आटा डालने से इसमें अच्छा सा कुरकुरापन यानी क्रिस्पीनेस आता है, तो दो टेबलस्पून मैंने चावल का आटा इसमें डाल दिया है। उसके बाद इसमें मैं शामिल करूँगी थोड़ा सा चावल का आटा। मैं डालने के बाद इसे एक बार हल्के हाथों से मिक्स कर रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप मैंने यहाँ पर बेसन का आटा लिया है, उसे मैं थोड़ा-थोड़ा ही डालूँगी, एक बार में ही हमें पूरा नहीं डालना है। तो बेसन का आटा मैं डालने के बाद इसे मिक्स कर रही हूँ। याद रखिए इसमें हमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि प्याज और पालक दोनों पानी छोड़ते हैं, तो इसी में हमें अच्छे से इसे मसल कर मिक्स करना है। तो इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे मैं डाल रही हूँ आधा नींबू का रस। इसमें एक अच्छा सा खटास भी आती है और ये बहुत ही कुरकुरे पकोड़े तैयार होते हैं। आधे कप से भी थोड़ा सा मैंने इसमें बेसन का आटा डालकर मिक्स कर लिया है। दूसरी तरफ मैंने तेल गरम होने के लिए रखा था। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें पकोड़े डालते जाएंगे और इन पकौड़ों को हमें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। जब एक बार हम इसमें पकौड़े डालेंगे, जब इसकी झाग थोड़ी सी कम हो जाएगी तब हम इसे दूसरी तरफ से पलट लेंगे। हमें हाई फ्लेम पर इसे नहीं करना है, वरना ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। जब ये ऊपर आ जाएंगे, जब थोड़ा सा इस पर गोल्डन कलर आ जाएगा तो तब हम इसे पलट कर दूसरी तरफ से भी पकाएंगे। इसे अलट पलट कर हमें गोल्डन ब्राउन होने तक इसे पकाना है। तो अब मैं इसको पलट रही हूँ। तो देखिए ये एक तरफ से गोल्डन कलर में हो गए हैं। तो अब मैं इसको दूसरी तरफ से भी पलट रही हूँ और इसे पलट पलट कर मैं पका रही हूँ। तो ये अब अच्छे से हो गए हैं, गोल्डन कलर भी आ गया है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। उसी तरह से हम बचे हुए दूसरे पकौड़ों को भी तल लेंगे। दूसरे पकौड़े भी अब मैंने उसी तरह से तल कर तैयार कर लिए हैं। तो लीजिए, बहुत ही टेस्टी, क्रंची और मज़ेदार कुरकुरे प्याज और पालक के पकोड़े बनकर तैयार हैं। आज शाम की इफ्तारी में आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। चाहे कोई भी मौसम हो, पकोड़े हर मौसम में खाए जाते हैं। आप इसे बरसात के मौसम में भी बना सकते हैं, रमज़ान के इफ्तारी के वक्त भी इसे बना सकते हैं। तो देखिए ये कितने crispy और मज़ेदार लग रहे हैं। आप इसे केचप या ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई तो इसके आप घर में अपने ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मुझे आपके फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर मत जाइएगा। मैं बहुत जल्द एक आसान और नई रेसिपी के साथ फिर से हाज़िर होती हूँ। मुझे भी अपनी दुआओं में शामिल करिएगा। तब तक के लिए thank you for watching my channel.